ओके कहां तक के कॉशन हो चुके थे हैं? हम लोग कर रहे थे हैं SSE GD के PYQ जिसमें आल्रेड़ी हम लोग एक से लेकि पिछवतर तक के कॉशन कर चुके हैं आज हम लोग करेंगे पिछवतर से आगे के कॉशन ठीक है? और इसमें देखिए पहला क्योशन है अपने पास में ठीक है पहला क्योशन है दो मिद्वारों के बीच हुए एक चुनाव में दस प्रतिसत मतदाताओं ने मतदान नहीं किया एक सो पचास मतों को अवेद गोसित कर दिया विजेता को अपने प्रतिदोंदी से तीन सो पचास मत अधिक मिले इस प्रकार उसने मतदाता सुची में पंजिकर्ट कुल मतदाताओं के पचास प्रतिसत मत प्राप किये राजित उमिद्वार के कुल पंजीकर्थ मतोस में से प्रतिशत मत ग्याद की सिए अब इस क्वेशन को मेरे साथ में ही करेंगे आँ सामने देखेंगे देखिए एक बढ़िया क्वेशन है अपने पास में सुरुवात में देखिए हम लोग यह ले सकते हैं कि टोटल मत दान देखो एक्स के रूप में ना लेके कुल जो मत है पंजीकर्थ वो मैं सो एक्स ले लेता हूं कितना ले लेता हूं सो एक्स इस में से दस प्रतिशत ने क्या किया है दस प्रतिशत ने मत दान नहीं किया है कितने प्रतिसत ने मद्दान नहीं किया है, तो अब बताओ कितने प्रतिसत ने किया होगा, 90 प्रतिसत, यानि 90 एकसा जाएगा इसका, 100 का 10 प्रतिसत कम करके निकालोगे, 10 प्रतिसत कम क्या हो जाएगा, 90 प्रतिसत, तो 100 का 90 प्रतिसत कितना हो जाता है, 100 का 90 प्रतिसत हो ठीक है, अब बताओ, कितने मतों को अवेद किया गया है, डेड़ सो मतों को अवेद किया गया है, ठीक है, तो इन में, क्या लेग दोंगा, नभगह X, माइनस 11 1983, अब दीखिई, अवेद मत निकाल दिये तो अब जो मत बचय हैं वो क्या मत बताईएगा वेद्य मत बचय है ठीक है यह वेद्यमत है विजेता को अपने प्रतिदिवन्दी से 350 मत अधिक मिले हैं जीतने वाले को कितने मत अधिक मिले हैं यानि एक उमीदवार ने कितने प्रतिसत मत प्राप किये? अगर देखिए इनी में से अगर एक उमीदवार ने पचास प्रतिसत मत प्राप कर लिये यानि सो में से लिया है पचास एक्स एक उमीदवार दूसरा उमीदवार ने कितने मत प्राप किये वो इस में से गठाएंग कि 90 में से 50 गटाएंगे कितना आएगा 40x ठीक है 90x में 50 ये गटाएंगे 40x-1.5 ये तो ऐसे कैसे रहेगा तो एक उमीदवार ने 50x प्राप्त किये दूसरे ने कितने प्राप्त किये 40x-1.5 अब कर लो आगे बताएगा मतों का अंतर कितना है 350 अगर मैं इस में से इसको गटा ठीक है गटाने का मिलब ये मानिस का और ये किसका प्लस का तो मुझे कितने का अंतर मिलेगा 350 का नहीं आई बात समझ में अगर मैं इस में से इसको गटाओंगा तो मतों का जो अंतर आएगा वो कितना होगा यहां जो अंतर होगा वो कितना होगा 10x plus का 1,500 बराबर कितना होगा 350 बात समझ में आई क्या अंतर का मतलब जादा में से कम को गठाना होता है तो बताइए अंतर 50x minus कितना हो जाएगा 40x minus 1,500 बराबर कितना दिया है 350 अब 50 में से 40 गए तो कितना मचेगा 10x और minus minus किसका हो जाएगा plus का बराबर 350 इसके बाद आप लोग 11,500 को इस तरफ ले जाएगा जब लेके जाएगे तो 10x बराबर कितना हो जाएगा 200 x बराबर कितना हो जाएगा X बराबर कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा क्या X बराबर 20 हो जाएगे तो कुल मतों की संक्या कितनी आ जाएगी X से गुणा कर देंगी लेकिन आप से उचा क्या गया है प्राजित उमिद्वार के कुल पंजीगर्थ मतों में से प्रतिसत मत प्राजित उमिदवार कौन सा ये रहा यही है कि प्राजित उमिदवार ठीक है तो मुझे बताईए अब प्राजित उमिदवार को कितने मत मिले बताईएगा 40 गुणा 20 मानेस 150 अच्छा बताईएगा 800 हो जाएँगे क्या? आड़ सो में से डेड़ सो गए तो 650 हो जाएँगे क्या? और ये पराजीत उमीदवार के मत आ गया है 650 कितने में से आएँ? टोटल कितने हो गए? टोटल कितने हो गए? 100 गुणा 20 कितने हो गए? 2000 अब बताओ प्रतिसत निकाल सकत प्रतिसत निकालेंगे तो क्या होगा 650 बटे में 2000 और गुणा में 100 और अब हम इसे काट लेंगे काटेंगे तो क्या आएगा 20 से 20, 0 से 0 कितना आजाएगा बताईएगा 32.5 आजाएगा 32.5 प्रतिसत कौन सा आप्शन हो जाएगा इक चुनाओ में सन्तोस ने मंतोस से 24,000 अधिक मत प्राप किये युदि मंतोस और सन्तोस ने क्ल मतों की करमे से 30 प्रतिसत और 40 प्रतिसत मत प्राप किये तो कुल मतो की संख्या ग्याद कीजिए घीक है अब बताओ मंतोस और संतोस मन्तोस ने कितना 30 प्रतीसद और संतोस ने कितना 40 प्रतीसद ठीक है 30 और 40 कितने होते हैं 70 बाकि अन्ये ने कितने राब कियां 30 प्रतीसद अब आपको ये जो मत दिये हैं, ये किस रूप में दिये हैं? अंतर में दिये हैं, किस में दिये हैं? अंतर में दिये हैं, और अंतर कितना है? 24,000 का, किस किस का है? संतोस और मंतोस का, संतोस और मंतोस का अंतर अगर मैं देखू तो वैसे कितने का अंतर है? 10 प्रतिसत का, वैसे अंतर कितना द लिखूंगा 24,000 और अब मैं इसमें लिखूंगा एक प्रतिसत बराबर कितना हो जाएगा 2400 मुझे क्या चाहिए कुल मतों की संक्या कुल मतों की संक्या कितनी होती है 100 प्रतिसत तो 100 प्रतिसत बराबर कितना हो जाएगा ठीक है तो कितना होगा 2,40,000 कौन सा option हो जाएगा यह option हो जाएगा यदि तेल का मुल्ले 30 से बढ़ता है और अर्पी तेल पर किए गए खर्च को 10 प्रतिसत बढ़ाता है तो वह खरीदे गए तेल की मात्रा को कितने प्रतिसत कम करेगा अब देखो अगर ऐसे प्रश्णों को हम लोग कैसे करेंगे सबसे पहले इस लेंग्वेज पढ़ते हैं कभी कभी क्या गलतिया कर देते हैं गलतिया कर देते हैं तो ऐसे प्रश्णों को कैसे करते हैं 25 परतिसद बढ़ाता है किस बढ़ाता है मुल्य को 25 परतिसद का मतलब क्या होता है एक बटा चार बढ़ा देंगे तो 5 बटे 4 10 परतिसद बढ़ाता है 1 बटा 10 बढ़ाएगा तो कितना जाएगा 11 बटे 10 ठीक है, मुल्ले की बात हो रही है, चार से कितना हो रहा है, पांच, चार से कितना हो रहा है, पांच खर्च की बात हो रही है, क्या हो रहा है खर्च, खर्च की बात हो रही है, 10 से कितना हो रहा है, 11, बताओ वो तेल की मात्रा को कितने प्रतिसत कम करेगा, अब आपको पता है, अगर कोई ये वाली ट्रिक लगा देगा ना, इस प्रशन में, एक्स प्लेस वाई, ठीक है, प्लेस एक्स वाई बते में 100, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, समझ गए क्या, क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि कौशन के लिए इस पता नहीं, आप तो बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, काम हो जाएगा, लेकिन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा ठीक है कि नहीं है ऐसे प्रश्णों को इस ट्रीक से नहीं कर सकते हैं इसलिए हम लोग फ्रेक्षर मेथड़ से करते हैं तो हमें लेंग्वेज का पता रहता है हम यह जानते हैं कि खर्च बराबर क्या होता है खर्च बराबर क्या होता मुल्ले इंटू खपत जब मैं खपत का मान निकालता हूँ तो खपत बराबर कैसे निकालते हैं खपत बराबर होता है खर्च बटे मुल्ले बस इसका अधिहान रखना तो आप मुझे खपत की रेशियो चाहिए गिसकी रेशियो चाहिए खपत की और वो कैसे निकलेगा खर्च में किसका भाग दूँगा मुल्ले का रिजन है की नहीं है रिजन है क्या है खर्च में किसका भाग दूँगा मुल्ले का खर्च में किसका बाग दूँगा मुलेगा इसके बाद में क्या करेंगे हम लोग क्रॉस मुल्टिप्लाई कितना आ जाएगा थोड़ा काटे तो काट लेना पांच और दो फिर क्रॉस मुल्टिप्लाई कीजिए 25 और 22 ऐसा ही किया इस चीज में अब आप एक चीज नोटिस की जीएगा बताओ यहां यह काम किसके लिए है मात्रा यह खपत के लिए मात्रा यह खपत की बात हो रही है कमी कितने की हो रही है कमी कितने की हो रही है तीन की कमी हो रही है कमी कितने की हो रही है तीन की क्या मैं कमी परसेंट कैसे निकालते हैं कमी परसेंट कैसे निकालते है कमी % कमी कितने किये है 3 कि कितने में से 25 में से गुणा में कितना 100 हल करेंगे तो 25 के 100 कितना आ जाएगा 12% कौन सा अंसर आएगा कौन सा अंसर आएगा D option समझ में आया कि नहीं आया अगर आप बोलेगे कि सर 25% बढ़ा रहा है 10% बढ़ा रहा है मैं ये trick लगा दूगा कि ये कई सवाल लेकिन लगाना केस से है कब लगाना ये नहीं पता तो फिर हो गई बेड़ा गर्ग ठीक है के नहीं है चले हाँ अब इस कोशन में आप लोग कर सकते हैं क्या वो ट्रिक लगा सकते हैं क्यों क्यों क्योंकि उसमें एक ही कंडिशन के लिए दोनों सरते हैं लेकिन फिर भी fraction से करेंगे एक संक्या में पहले कितने percent की वर्दी और फिर कितने percent की कमी आठ परसेंड की कमी है फ्रैक्शन की बात करें तो fraction से कर सकते हैं ट्रिक से करें तो哎 कर सकते हैं पहले एक्स की वर्दी हुई फिर कमी हुई है फिर X x x into y सकते हो आप यहाँ बटे में सु मताओ कितने percent की वर्दी? आठ की, कितने की कमी? आठ की, आठ इंटू? आठ, बटे में 100, कितना आएगा? यह आठ से आठ गया, 0.64, प्रतिसत की क्या आएगी? कमी, 0.64% की क्या आएगी? कमी, कुछ पता नहीं चला लेकिन फिर भी हमने आंसर दे दिया, पर सावधनी हटी, दुरगट ना खर्च, आएव, वे बच्चत वाले, इस तरह ऐसे अलग कोशन होने, कि खर्च बराबर मुल्ले इंटू खपत, यह भी हमें पता होना चाहिए, और इस से रिलेटेड वर्दिया कमी दे रखे हैं, तो सावधनी से करना होगा, कि यह लगेगा, कि नहीं लगेगा, समझ में आई बात, नहीं तो गलतिया होगी, बाकियो फ्रेक्शन से करते हम लोग, तो आट परसेंट कितना होता है, दो बटे 25, बढ़ाएंगे तो 27 बटे 25, आट परसेंट का मतलब 2 बटे 25, गठाएंगे तो 23 बटा 25, हल करेंगे, अगर संख्या की बात करेंगे, तो पहले संख्य कितने से, 25 से कितनी हो गई है, 27, बाद में संख्या कितने से, 25 से कितनी हो गई है, 23, अब हम लोग इनको मल्टिप्लाई करेंगे, कितना आएगा, 625, इधर कितना आएगा, 621, 621, अब हम लोग देखेंगे कि कमी हुई है या वर्दी हुई है, कितने की कमी हुई है, वताव कमी परतिसत निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, 4 बटे, 625 गुणा 100, और भाग दे लेंगे हम लोग, 25 का 100, 25 या आएगा, 16 बटा 25, सोल कर लो इसको, बोलो 16 बटे 25, भाग देंगे तो कितना आएगा, 0.64 परतिसत की कमी हुई है, कितने की कमी हुई है, 0.64 परसेंड की कमी हुई है, कुल कितने माने बताईए फटापर से, 100 एक्स, कितने परतिसत, 12 परतिसत मत क्या है, नहीं डाले गई, कितने आजाएंगे, 88 एक्स, ठीक है, इसमें से कितने परतिसत, अमाने हैं, 2 परतिसत, कितने आजाएंगे, 88 का 2 परतिसत कितना होता है, 88 का 2 परतिसत कितना होता है, यह हो जाता है, 1.76 और वो कम करना है आपको, क्या करना है, कम करना है, तो कितना आजाएगा, 86.24 एक्स, अब बताओ, इसमें से, 86.24 एक्स में से, एक उमीदवार ने किस में से? 46 पर एक्स मत परापके, दूसरे ने? कितना आएगा? 86 माइनस, sorry, 86.24 माइनस 46 बताओ कितना आएगा? 40.24 आ गया क्या? अब बताओ इस में से अंतर कितना आएगा? आंतर? 5.6 x का अंतर और ये किस के बराबर होंगे? 5.6 x बराबर कितना होगा? 1045 बाग देंगे x बराबर कितना आएगा? 181.25 अब मुझे चाहिए क्या? कुल चाहिए और कुल तो ये रहे और कुल ये रहे तो कुल कितना आजाएगा? 100 x 181.25 कितना हो जाएगा? कौन सा आप्शन हो जाएगा? D आप्शन हो जाएगा एक विदान सब चुनाओं में एक विदान सब चुनाओं में एक उमिद्वार को कुल वेद्दे वोटों का 72 प्रतिसत वोट मिले? कुल वोटों का 1.2 प्रतिसत अवेद किया गया है यदि मत दाताओं कि कुल संक्या 3,32,000 है तो इस उमिद्वार के पक्स में डाले गए मतों की संक्या क्या होगी? अब मुझे बताओं ये जो प्रतिसत है वो तो वेद्दे मत है वेद्दे का एक उमिद्वार ने कितने प्रतिसत? बहतर दूसरे ने कितना बताईएगा? 28 प्रतिसत क्लियर है क्या? एक उमिद्वार ने 72 प्रतिसत दूसरे ने कितना? 28 प्रतिसत इसी प्रकार से कुल वोटो का कितना अवेद है? 1.2 वेद्दे निकालेंगे क्या? अवेद्द निकालो पहले और वेद्द में से गठा दो अवेद्द कितने है? 3,32,000 इसका कितना प्रतिसत? 1.2 प्रतिसत और अगर इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा? 2.0 से 2.0 0.1 से 1.0 कम हो जाएगा 12.24, 36, 37, 38 32, 36, 3984 होगा की नहीं होगा? अब मैं इसको किसमें से इसमें से गठा देंगे? ठीक है? 3,32,000 में से ये गठा दो तो वेद्द मत आ जाएगे कितना आया? 3,32,000 3,32,000 में से कितना गठा दो गया आप लोग? ये गठा देंगे 3,984 कितने आ जाएगे? चे एक जीरो और आठ तो कितना हो गया बताईए बतीस तीन लाख अठाईस जार सोला ये मेरे पास मत आ चुके हैं ओके पूछा क्या गया है अब ये वेद्य मतों में से किसके मत जाईए बहत्र प्रतिसत चाहिए कितने प्रतिसत चाहिए बहत्र प्रतिसत चाहिए तो इनका अगर मैं बहत्र प्रतिसत निकालूँगा तो उमीदवार के पक्स में आ जाएंगे कितने आ जाएंगे सेकिंड यानी फर्स्ट उमीदवार के पक्स में तीन लाख अठाईस जार सोला का बहत्र प्रतिसत निकालना ही पड़ेगा, multiply करके दो digit के बाद point लगा देंगे, तो approximately कितना हो जाएगा, यह लगबग लगबग answer आएगा आपके पास, कौनसा answer आएगा, D option answer आएगा, कौनसा आएगा, D option answer आएगा, एक चुनाव में दो उमीदवार होते हैं, एक वेक्ति को 40 प्रतिसत वोट मिले और 50 वोटों से हार गया, ठीक है, यह मानते होए कि कोई भी वोट अवेद नहीं थे, वोटों की कुल संक्या कितनी थी, बताएं, दो उमीदवार है हमारे पास में, एक वेक्ति 40 प्रतिसत तो दूसरा कितना, 60 प्रतिसत, कितने वोटों से हार गया है, कितने वोटों से हार गया है, 20 प्रतिसत वोटों से हार गया है, और कितने वोटों से हार गया है, 50 वोटों से हार गया है, 20 प्रतिसत बराबर कितना आएगा, 50, 1 प्रतिसत बराबर कितना आजाएगा, 2.5, कितने वोट चाहिए, total, कितने प्रतिसत होंगे, 100 प्रतिसत, कितने हो जाएगे, 250, कौन सा answer आजाएगा, कौन सा आजाएगा, C option आज चरदान कर सकते हैं यदि पुरूष मध्दाताओं के संक्या में 11 परतिसदों, और महिला मत्दाताओं के संक्या में 20 परतिसदों की वर्दी होती है। है कस्वे में क्रमे से पुरुसर महिलाओ की प्रारभिक संक्या ज्याद कीजिए ठीक है मुझे बताओ पहले कितने लोग थे बाद में कितने हो गए 6330 कितने बढ़ चुके हैं आप लोग गठाएंगे कितने बढ़ चुके हैं बताइएगा 30 और 830 बढ़ चुके हैं क्या कितनी बार बढ़ाने पर पुरुसों की संक्या में 11 प्रतिसत महिलाओ की संक्या में 20 प्रतिसत एवरेज कितना वर्दी हुई है एवरेज वर्दी कितनी हुई है एवरेज वर्दी हुई है आठ सो तीस तो हुई है कितने में से पचपन सो में से गुणा में कितना आएगा सो बताएए दो जिरो से दो जिरो कट गया क्या अरे नहीं कटा क्या एक जिरो से एक जिरो एक जिरो से एक जिरो पांस दुनी दस पांस से काटेंगे ग्यारा कितना आया बताओ छे आट दुनी सोला 166 वटे ग अब मुझे बताओ, अगर सबसे पहले बात करते हैं, पुरुसोग में कितने प्रतिसत की वर्दी हुई है, 11 प्रतिसत के, महिलाओं में 20 प्रतिसत की, कुल मिला के 166 वटे 11 के, अब मुझे ये 11 हटाना है, तो मैं सबसे किसे गुणा करूँगा, इधर भी किसे, इधर भी किस से, 11 से, ये 11 सी 11 कट जाएगा क्या, ये 11 सी 11 कट जाएगा, तो यहाँ वेल्यू कितनी आएगी, 166, यहाँ वेल्यू कितनी आए, 220, यहाँ वेल्यू कितनी आए, 121, अब क्या लगाएंगे, मिस्रन, अब क्या लगाएंगे, मिस्रन, अब बताओ, 220 में से 166 गए, तो कितना आएगा 220 में से 166 गए 4 और 5 54 आजाएगा क्या और बताएं 166 में से 121 गया तो कितना आएगा कितना आजाएगा 121 गठाएंगे 5 4 45 अब और कटते हैं क्या 9 6 की 54 नो पंजे 45 छे अनुपात 5 आया क्या ये पुरुसों का और ये महिलाओं का इसके बाद में आप इसमें करते हैं क्या पुरुसों और महिलाओं की प्रारंबिक संक्या ग्याद कीजिए 6 और 5 कितने हुए 11 अनुपात बराबर टोटल कितने थे शुरुवात में 1500 एक अनुपात बराबर 500 शुरुवात में अगर संक्या चाइए किन की पुरुसों की तो बताओ 6 गुणा कितना करूंगा 500 कितना आजाएगा 3000 अगर मुझे चाइए महिलाओं की अनुपात कितना है 5 कितने से गुणा करूंगा 500 से कितना आजाएगा 2500 तो बताएं पचपन सो में से तीन अजार क्या है पुरूस कुल मिला के आंसर कितना आजाएगा तीन अजार कौनसा ऑप्चन होगा वी ऑप्चन हो जाएगा कौनसा होगा वी ऑप्चन के लियर है आगे देखो एक गाम की जनसंक्या एक वर्स में 90 हजार से बढ़कर 98 में हजार हो गई है जनसंक्या वर्दी दर ग्याद कीजिए अच्छा 90 हजार से बढ़कर कितनी हो गई है 98 में हजार पहली कंडिशन दूसरी कंडिशन 3-0 से 3-0 2 से काटेंगे 45 2 से काटेंगे कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा 90 ठीक है क्या निकानला है जनसंक्या वर्दी दर दर का मतलब क्या होगा परसंटेज में मान कितने की वर्दी हुई है 3 की या 4 की वर्दी परसंटेज क्या येगा 4 वटे 45 गुणा 5 दूनी 10 5 नो पेतालीश 4 दूनी 8 असी बटे 9 9 आटे बहतर 9 आटे बहतर और 9 आटे बहतर 9 आटे बहतर यानि 8.9 परतिसत 8.9 परतिसत कौनसा option हो जाएगा? D option हो जाएगा. कौनसा option हो जाएगा? D option हो जाएगा. अब clear है? सराब पानी का एक गोल है. साथ अनुपात एक के अनुपात से बना है. इस गोल में सराब की प्रतिसत सांदरता ग्याद कीजिए. इस गोल में सराब की प्रतिसत सांदरता ग्याद कीजिए. सराब और गोल क्या रेशियो है? साथ अनुपात एक. किसकी पूछी गई है? टोटल कितने हो जाएगे? आठ. किसकी सराब की प्रतिसत सांदरता? तो बताओ सराब की प्रतिसत सांदरता कितनी होगी? प्रतिसत पूछा गया है सराब का किस में से? टोटल में से? गुणा में 100. अब या तो हल कर लो या फिर आंसर दे सकते हैं कितना 87.5% 700 में किसका भाग देंगे 8 का आ जाएगा नहीं तो 7 बटे 8 का परसेंटेज पोर्मेट क्या होता है बताया हुआ है 87.5% साड़े 12% एक बटा 8 साड़े 37% तीन बटे 8 साड़े 62% पांच बटे 8 साड़े 87% साथ बटे 8 आट वर्स के वच्चे का भार 20 किलोग्राम है 15 वर्स की आयू तब पहुंचते उसका भार 42 किलोग्राम हो जाता है भार में कितने प्रतिसत की बर्दी हुई आट वर्स का था बताओ कितना हो गया बताओ 20 किलोग्राम 15 वर्स की आयू पर कितना हो गया 42 किलोग्राम अब वर्दी प्रतिसत पूछा गया है बताओ कर सकते हैं क्या काट लो और थोड़ा सा 10 21 कितने की वर्दी हुई 11 कि वर्दी प्रतिसत 11 वटे 10 गुणा 100 10 से ये 10 कैंसल आउट 11 को 10 से गुणा करेंगे 110 प्रतिसत की वर्दी हुई है कौन सा ओप्शन हो जाएगा ये ओप्शन हो जाएगा यदि संक्या 40 में 40 प्रतिसत की वर्दी की जाती है वार्षिक वर्दी दर ग्याद कीजिए संक्या क्या मानी संक्या 40 है और उसमें कितने की वर्दी हुई है 40 प्रतिसत की 40 प्रतिसत का मतलब क्या होता है दो बटे पांच पर वर्दी हुई ही तो क्या हो जाएगा साथ बटे पांच साथ बटे पांच वास्तिव की वर्दी दर पांच आर चालीस आट उसाट उचपन वर्दी करने के बाद क्या गया मान चपन कौन सा देखो वास्तिव की वर्दी क्या हुई है वर्दी कितने की हुई है बताओ अरे चालीस चपन कितने की वर्दी हुई है कितने की ना की ये पूचा है कि संक्या क्या है ये पूचा वर्दी पूचा संक्या में वर्दी पूचा है तो सही answer क्या होगा 16 होगा कौन सा option A option ठीक है एक वस्थू की कीमत 2020 में 2020 से 21 10 परतिसत 21 से 22 15 परतिसत 2020-21, 21-22, ऐसा ही है, हम लोग देखेंगे यहाँ कितने की वर्दी है, 10 प्रतिसत, यहाँ कितने की वर्दी है, 15 प्रतिसत, ठीक है? माल लेते हैं कि 2020-2021 में अंतर पूचा है, एक काम करते हैं, हमारे पास एक तरीका, इस तरीके के लगातार वर्दी होती है, ठीक है? या तो 100 मान के करो, या फिर आप लोग वो ट्रिक लगा लोगे, X प्लस Y, प्लस XY बटे में 100, इससे एकदम से पता लग जाएगा कितने की वर पहले 10 की फिर 15 की, बताईए, 10 प्लस 15 प्लस 10 इंटू 15, बटे में 100, बोलो कितना आजाएगा? कितना आजाएगा? 25, 26.5 आजाएगा क्या? 26.5 परसेंड की वर्दी होई है, यानि अंतर ही होगा ये, वर्दी का मतलब क्या हुआ? अंतर, और अगर देखिए अंतर कितना दिया हुआ है? यहां से लेके यहां तक का, यह अंतर निकालने का एक तरीका होगा? नहीं तो आप क्या मानते पहले? 100 मानते, फिर 10 परसेंड की वर्दी 110 बटे 100, फिर 115 बटे 100, इससे भी अल करते हैं, तो भी मेरे पास यही आता क्या? कितन ही हो जाती है, इस तरह से, ठीक है कि नहीं है? दोलों में से कोई भी तरीका लगाएं, 2020 से 2022, कितने का अंतर आया? 26.5 प्रतिसत का, अंतर आया क्या? अब यह 26.5 प्रतिसत, बराबर कितना है? 35, एक्चुल कीमत कितनी होगी? 100 प्रतिसत, 35 बटे 26.5, गुणा में कितना? 100 पॉइंट अटाएंगे, एक जिरो और लगा देंगे, काट देंगे हम लोग, पांस दूनी दस, पच्चम पच्चीस, पांस ती पंद्रा, ठीक, यह होगा क्या? 53, अब और कटते हैं, नहीं कटते हैं, सीधा गुणा करके भाग दीजिए, साथ जार में 53 का भाग, दो जार इक्कीस का, अब दो जार इक्कीस के लिए इसका मतलब क्या हो गया? साथ जार और बटे तरेपन इंटू, दस पर्सेंट की वर्दी लिख लेते हैं, दस पर्सेंट की वर्दी हुई है, एक सो दस बटे सो, इसे हल करेंगे हम लोग, तो दो जिरो से दो जिरो, मेरे पास आएगे इसकी जो डिजिट आजाएगी, 1177, कितना आजाएगा? 1177, कितना आजाएगा? 7700, बटे में 53, आप रॉक्ने लेना, 7700, बटे में 53, जब आप भाग देंगे तो कितना आजाएगा? अप्रॉक्सिमेट ले जाएगा, 145.3, ठीक है? लग बग लग बग, उतार लो चलो, यह भी सही है कि आपने सही सही कैलिकुलेशन की है, 2011 से 2014 तक एक नगर की जनसंक्या दो परतिसत की वार्शिक दर से बढ़ रही है, 2014 में इसकी जनसंक्या? 13,265, 2011 में, 2011 से बढ़ रही है जनसंक्या, कहां पहुँच गई? 2014, 12, 13, कितने परतिसत से बढ़ रही है? क्या आप समझ में आया? ठीक है, यह 2012, यह 2013, यह 2014, यह 2011 हो गई, माल लेते हैं कि अभी आप से पूचाए 2011 की जनसंक्या तो पूची गई है, और 2024 की दिए 13,265, कितने परसेंट की दर से बढ़ रही है? 2%, 2% का मतलब क्या होता है? 2% का मतलब 1 बटे 50, बढ़ाएंगे तो 51 बटे 50, 51 बटे 50, और 51 बटे 50, अब याद रखना जब इस प्रकार की कोई क्वेसन आते हैं, इतनी लेंदी कैल्कुलेशन में आती है, कुछ कितना खुछ तो है इसमें टेक्नीक, और वो क्या, इक्याओन इंटी, क्याओन इंटी, क्याओन, कितना होता है, बताओ देखें, सेम पूरी डिजिट हो जाती है क्या, और होगी, आप idea से लगा सकते हैं, क्यों लगा सकते हैं, जब इसी calculation दिये हैं, तो कुछ सोच विचार कितना आ रहा है अंसर कहा है अच्छा ठीक है अप्रॉक्सिमेटली आएगी ठीक है इसमें देखिए आप लोगों को बोला गया है जनसंक्या लगबग आएगी क्या आएगी लगबग तो जब हम लोग इसका भाग देंगे ठीक है तो यहां पर बोला गया है लगबग कितनी रहेगी तो जब हम लोग भाग देंगे तो इसका जो मान आता है वो आता है 1,32,651 और यहां क्या है 13,265 अगर यहां होता तो इसका मलब हम लोग जब भाग देंगे तो लगबग लगबग 0.1 ले लेंगे कितना लेंगे 0.1 तो approximately जो answer आएगा वो मेरे पास आएगा वो आएगा 125 डबल 0 लगबग लगबग answer लेना होगा आपको approximately तो कौनसा option होगा बी option हो जाएगा कौनसा हो जाएगा बी option हो जाएगा चेक कर लोग एक बार सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है अप्रॉक्सिमेटली लिया है मेरे अरे तेराजार दोसु पैसेट में क्याउन इंटी क्याउन इंटी क्याउन का भाग दे दो तसके से आ सकता है उल्टा बाग दे रहा है क्याउन जीरो पॉंट एक ही आ रहा है न एक और कॉशन करो बढ़ जाओ अप्जल की मासिकाई 35,000 है वो अपनी मासिकाई का 20% बोजन पर 30% कपडों पर और 15% किराए पर खर्च करता है अप्जल की परतिमा कितनी धन्रासी की बचत होती है वो एक साथ कितना खर्च करता है वो देखो सेश तो बूला ही नहीं है 20% बोजन पर 30% कपड़ों पर और 15% किराय पर खर्च करता है एक साथ कितना खर्च कर दिया 65% खर्च कर दिया बताओ सेश कितना बच गया सेश कितना बच गया सेश की बात करेंगे तो कितना बच गया 35% और हमें निकालना क्या इस्राशी का 35 प्रतिसत तो वो बच्चाता जाएगी 35,000 इंटू 35 बटे 100 अब 35 इंटू 35 तो जानते ही होंगे आप लोग 1225 होते हैं तो 12,250 कौन सौ ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा ठीक है किलियर हो गया तो हमारे पास अगला कुशन है एक गाउं की जनसंख्या में पहले वर्ष में 12.5 की वर्दी और दूसरे वर्ष में आठ परतिसत की कमी होती है यदि गाउं की वर्तमान जनसंख्या 32 है अच्छा देखो वर्तमान जनसंख्या दी गई है और फिर दो वर्स बाद में, कितने वर्स बाद में? एक वर्स बाद, अनदर एक वर्स बाद, कितने वर्स हो गई? दो वर्स के बाद में ये जनसंग क्या आप से पूछी गई है, ये कॉशन है अपना, तो अभी वर्तमान की जनसंग क्या कितनी दी गई है? पतीस अजार और पहले वर्ष के अंदर जो वर्दी दर है साड़े बारा परसेंट कितना होता है और अगर वर्दी कर देंगे तो कितना हो जाएगा नो बटे आठ कितना हो जाएगा नो बटे आठ मैं इसका नो बटे आठ निकालूँगा एक साल में इतनी वर्दी हो गई इसके बाद मैं आगे देखे 8% की कमी होती है उससे अगले साल में बढ़ाने के बाद वापस कमी हुए तो एक पर 4% कितना होता है एक बटा पच्चिस 8% दो बटा पच्चिस और कमी करेंगे तो 23 बटा पच्चिस लिख देंगे हम लोग 23 बटा पच्चिस अब इसको हल करने के बाद जो भी डिजिट आएगी वो हमारा फाइनल आंसर होगा यानि दो बर्ष के बाद अंसंक्या कितनी हो जाएगी वो आ जाएगा और हम जानते हैं कि आडचो के 32 होता है ठीक है और 25 से डिवाइड भी कर ले तो भाग चला जाएगा 25 से एकाम 25 और 15 पच्चिस के डेड़ सूँ 16 आ जाएगा अब हमको मल्टिप्लाई ही करना है क्या करना है मल्टिप्लाई करना है डिजिट से चेक करना जाए डिजिट से चेक कर से 29 सताइस आतनो तरेशट है ठीक है चलिए 29 सताइस साच्ची की बियानीस अच्चा ये दो आप्चन में से कोई एक आप्चन मारा आंचर आएगा और कौन सा आप्चर आएगा तो हम लोग इनको गुणा करनेंगे 145 को 23 से गुणा करेंगे तो कौन सा ऑप्चन आप्चन आजएगा 3312 कौन सा आन्चर आजएगा 3312 किलियर है ठीक अगला क्योश्चन है स्सेजडी 2023 के अंदर पूछा गया ये क्योश्चन 22 में नहीं कब पूछा गया है 23 के अंदर और X अनुपाद Y का रेश्यो दिया गया है X अनुपाद Y का क्या रेश्यो दिया गया है 3 अनुपाद 4 अब हम सर्थ को देख लेते हैं X Y का 80 प्रतिसत अब एक काम करते हैं X Y का प्रतिसत ही निकाल लेते है X Y का कितना प्रतिसत यही निकाल लेते हैं यही प्रतिसत होगा, एक्स का मान कितना है देख के बताइएगा, तीन, वाई का गुणा में सो, चार से बाग देगा कितना, पच्ची, पच्ची ती, पिछोत्तर, इसका मलब ये सर्थ तो बिलकुल गलत है, ये सर्थ गलत है, ठीक है, नहीं, एक्स वाई का 120 प्रतिसत, ये वाली सर्थ तो गलत है, अब इनको और चेक कर लेते हैं, यहां बुला है, एक्स वाई का 80 प्रतिसत है, इस सर्थ को कार दो, एक्स वाई का 80 प्रतिसत है, एक्स वाई का निकाला तो कितना प्रतिसत है, पिछोत्तर, ये सर्थ भी क्या हो गई, गलत, एक्स वाई का 35 प्रति ये चेक करना है, ठीक है, yx का 120 प्रतिसाद, ये चेक करना है, तो y बटा x उना 100, ये भी चेक कर लो, कितना आएगा y का मान कितना है, x का मान उना में 100, अच्छा 400 बटे 30, क्या आंसर आया बताओ, 133 सही एक बटा 3 प्रतिसाद आया क्या, अरे, बोलो, कितना है, 133 सही एक बटा 3 प्रतिसाद, इसका मालब ये भी आंसर गलत है, तो हम ये कह सकते हैं, कि इसमें ये वाला आंसर सही हो जाएगा, x, y का तो प्रतिसाद प्रतिसाद है, और y, x का कितना है, 133 सही एक बटा 3 प्रतिसाद, इसका मालब यही होता है, तो हम गाउन की जनसंक्या में पहले 0.2 प्रतिसात की बर्दी होती है? दूसरे वर्स में है 0.4% की वर्दी होती है और किसी बीमारी के कारण तीसरे वर्स में यह 0.4% घट जाती है तीन वर्स बाद इसकी जनसंक्या क्या होगी यदि पहले वर्स की सुरुवात में यह 2000 थी कितनी थी 2000 थी अगर आप यह सोच रहे हैं कि वही वर्तमान जनसंक्या ले लेते हैं उसके बाद में वर्दी हो जाएगी उसके बाद में फिर वर्दी हो जाएगी और उसके बाद में कमी हो जाएगी और फिर हम तीन साल बाद में यहाँ पर आप लोग क्या प्राप्ट करेंगे जनसंक्या लेकिन अगर आप लोग इसको इस मेथड से कर रहे हैं तो बड़ी दिक्कत आएगी तो तीन बार वर्दी हुई है तो तीन बार वर्दी को आप fraction method से ना करके एक तरीका है उस तरीके से करेंगे तो calculation आसान हो जाएगे कौन सा तरीका है पहले 2 को लेंगे यह वाला कौन सा method x plus y plus xy वते 100 यह जानते हैं सभी लोग जानिएगा ठीक है अब इस method से आप लोग करते हैं इसको तो क्या हो जाएगा 0.2 0.4 प्लैस 0.2 गुना 0.4 बटे में 100 और जब आप लोग इसमें solve करेंगे तो यह तो हो जाएगा 0.6 प्लैस यह हो जाएगा 0.0008 तो कुल मिलाके 0.0 और अब इसको हम लोग पूरांकित करेंगे क्या करेंगे पूरांकित कर देंगे और पूरांकित कर देंगे तो दो डिजिट तक डिजिट लेने हैं जो 0.60 यह हम लोग मान ले लेते हैं ठीक है 0.60 प्रतिसत तो 0.6 प्रतिसत की वर्दी हो रही है मैं यह से कह सकता हूं इसको मैं 0.6 लिख दूँगा 6 प्रतिसत की वर्दी कब करने पर पूरांकित करने पर बात समझ में आ गई दो डिजिट तक पूरांकित करना है कर्शन में बोला गया है अब मैं ये सर्थ लेता हूं फिर से यही पूरा हल करेंगे तो 0.0024 पूरा हल करेंगे तो 0.199 और यहां हो जाएगा ठीक है तो 76 यह वेलिव आ जाएगी ओके अब मुझे बताओ जब आप इसको पूरांकित करोगे दो डिजिट तक तो यह हो जाएगा 0.1 और यह हो जाएगा लगब लगब यही आ जाएगा 0.2 0.2 की कुल मिला के 0.2 की वर्दी हुई है कितने की वर्दी हुई है 0.2 की वर्दी हुई है अप्रॉक्सिमेटली अब नुझे बताओ प्रारम में जनसंक्या कितनी थी आप इस क्योशन को यहां से करेंगे प्रारम में जनसंक्या कितनी थी 2000 और लगातार पहले वर्दी फिर अगले साल वर्दी फिर कमे तो पूरा का पूरा मान एक साथ कह सकता है कुल मिला के कितने की वर्दी हुई 0.2 की इसका मान निकालेंगे आप लोग तो दो जिरो से दो चिरो कितना आएगा चार और यह चार वापस एड़ कर देंगे तो कुल मिला कि अक्या आएगी जनसंक्या के 2004 और 2004 का अप्रोक्सिमेटली मान कौन सा हुआ बताइएगा कौन सा हैगा 2003.67 अप्रोक्सिमेटली मान है तो सही आंसर कौन सा हुजाएगा मेरा C अप्चन हो जाएगा किलियर हुआ अगर आप लोग इस तरीके से कर रहे हैं फ्रेक्शन लगा के कर रहे हैं 1000 और बढ़ाएंगे याद रखिये तो क्या होगा एक वजार एक पांसो जाएगा एक बटा पांसो बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा पांसो एक बटा पांसो इस तरह ऐसे सोल करेंगे तो काफी टाइम लग जाएगा पहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा ठीक है तो इस तरीके से बिलकुल एक वेक्ति की मासिक आई पंदरा जार चार सो थी और उसका मासिक वे साथ जार दो सो था उसकी आई में बीस प्रतिसत की वर्दी हुई और उसके खर्च में पांच प्रतिसत की वर्दी हुई इसकी बचत में प्रतिसत वर्दी ज्याद कीजिए अब बताओं मासिक आई कितनी है है वे कितना है खर्च कितना होगा पंदराजार चारसो में सी ये गठा दो दोसो आ जाएगा आठ जार दोसो हो जाएगा क्या आठ जार दोसो हो जाएगा अब बताएं ये हमारे लिए क्या होगे आए ये हमारे लिए खर्च और देखो ये हमारा खर्च नहीं होगा क्या होगा ये बचत खर्च तो दिया है कितना हो जाएगा आठ जार दोसो और अब 8 2 0 2 0 2 0 Bluetooth bond. तो आभ दिय atualagem 2 digit के बाद पॉइंट लगा हुआ, sorry, 2 oh 0 लगे हैं तो'RE सो तो लगाते ही हैं आपने तरब से और या कितने अग के ये राली वेलिव कड़ती है क्या कितने से कट रही है 2 से या च्यार से, दो से एक आड़ाँ, छलो, ठीक है, कितना आया बताईएगा? सततर सो, छतीस सो, एकतालिस सो, ठीक है, अब बताएं, यहां आय में कितने की वर्दी कर रहे हैं, और वे में कितने की वर्दी कर रहे हैं? बचत में प्रतिशत वर्दी ग्याब करनी है या तो मैं पूरा निकालू या फिर केवल इतना निकालू यानि वर्दी वर्दी वाला मान निकालू दो तरीके हैं या तो 120% निकालू या फिर 20% निकालू कितने की वर्दी हो रही है तो डिजिट बढ़ी है तो केवल 20% ही निकाल लेते हैं हम लोग ऐसा कर लेते हैं अब बताओ 20% ही निकालेंगे तो percentage से 2-0 गए तो कुल मिला के वर्दी कितने की हुई बताईएगा 0 1540 की वर्दी हो गई है इधर बताओ और खर्च में कितने की वर्दी हुई है 5% की percentage से 2-0 गए 180 अब बताएएँ यहां बच्चत कितनी आईए 1540 में से 180 गठा देंगे तो क्या आएगा बच्चत आएगी तो बच्चत क्यमें वर्दी देखो यहां बच्चत में वर्दी कितने की हुई क्योंकि यह भी तो क्या है खर्च में वर्दी किस में खर्च में और यह क्या है आए में वर्दी और अब बच्चत में वर्दी कितने की हुई इसमें से इसको गठा देंगे तो सुद्ध वर्दी पता लग जाएगा अब कितना आएगा बताओ कितना आजाएगा बताओ कितना 1360 की बचत हो गई है 1360 की बचत हो गई कितने मेंसे हुई है बताईएगा 4100 मेंसे कितने मेंसे हुई 4100 कितने की वर्दी हो गई है 1360 रुपे और वढ़ चुके है डारेक्ट वर्दी आई है अब बताओ परसंटेज निकालनू बचत का परतिशत वर्दी परसंटेज वर्दी परसंटेज अब इसमें मुझे बताओ कितना लिखूँ तेरा सो साथ तेरा सो साथ बटे एक तालिस सो गुणा में सो दो जिरो से दो जिरो राइट ठीक है कितने जिरो से दो जिरो से दो जिरो हाँ या ना ठीक है इसके बाद बताओ एक तालिस का बाद इसमें देंगे कितनी बार जाएगा लगबग लगबग कितना बार जाएगा चारती बारा लगबग लगबग तीन बार गया क्या कितना लगब लगब मेरे पास आज़ेगा 33.17 प्रतिसत कौन सा option हो जाएगा C option क्या समझ में आया क्या कोई दिक्कत नहीं है ओके आगे बढ़ जाओं तीक है पिंकी अपनी कार की टंकी में कितने लिटर पेट्रोल बढ़ती है तो बरा कितना है 20 लिटर ऐसे कर लो बरा है 20 लिटर और यात्रा पे खर्च कितना किया है यात्रा पे खर्च पता नहीं लेकिन उसके बाद 6 कितना बचा हुआ है ये पता है 5.5 लिटर ये भी 5.20 लिटर है अब बताओ खर्च कितना किया होगा 20 माइनस 5.5 तो कितना खर्च किया होगा 14.5 लिटर क्या कोई दिक्कत किसी को अब परिवर्तन कितना हो गया 20 से 5.5 हो गया तो परिवर्तन कितने लिटर का हो गया पुछा हूँ, चोधा पुण पांस लीटर का, तो परिवर्तन का प्रतिसत ही पूचा है, तो क्या लिकूंगा, चोधा पुण पांच, बटे में 20, गुणा में 100, और ये परिवर्तन कितने प्रतिसत हुआ है, 25, 25, 70, 71, 72, 72.5 प्रतिसत, कौनसा अंसर आएगा, B-option आजाएगा, ठीक है, B-option आजाएगा, तो वो अंक वापस गठाएगे, तो पास होने वाले अंक मिलेंगे, तो गठाना होता ही है, पास होने वाले अंक इतने हैं, 50 प्रतिसत, और प्लस 100, और इसका भी कितना प्रतिसत तीस प्रतिसत और इस तीस प्रतिसत को आप क्या लिखोगे तीन बटे दस अब ये दस तो इधर गुणा हो जाएंगे लेकिन देखिए ये दस तो इनके साथ बटे में नहीं है तो बताओ दस से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 500 प्रतिसत एक हजार बराबर 780 प्रतिसत तस से गुणा कर दिये इससे इससे क्योंकि इनके तो बटे में है और इस संक्या को इससे गुणा करेंगे देढ़ सो माइनस तीन सो ठीक है इसके बाद मुझे बताओ 500 तो उसतरब जाएगा और हम लोग इनको 600 करेंगे कितना जाएगा यह 24 цент में है यह ज्यान रखना यह 2400 किस में है प्रतिस्ट में है तो 500 कम करेंगे और 300 स्टरब आएगा तो इधर कितना हो जाएगा तेरा सो और इधर ये कम करेंगे तो दो सो असी माइनेज देड़ सो और कर दो प्रतिसत में ठीक है और ये भी प्रतिसत में है तो तेरा सो बराबर कितना हो जाएगा एक सो तीस प्रतिसत जब आप इसका भाग देंगे पूरा पूरा तो आप सी ओप्षन है कितने हैं सी ओप्षन है कर लिया यदि रीता और गीता की आई 16 सो रुपे और 24 सो रुपे हैं गीता की आई रीता की आई से कितने प्रतिसत अधिक यह तो बड़ा इजी कोशन है रीता और गीता रीता देख़ी 16 सो रुपे और गीता की आई 24 सो रुपे हैं इसके बाद आप लोग इसको पॉइंट दो जिरो से दो जिरो चे आड़ से कार देंगे आड़ दो ने 16 आड़ तिया 24 दो अनुपात तीन तो बताएं गीता की आई रीता से कितनी अधिक है एक और अधिक परतिसत निकालना है तो एक बटे दो गुणा सो ठीक है इसमें मुझे बताएंगे दो का बाग देंगे कितना आएगा 50 प्रतिसत कौनसा option हो जाएगा D option हो जाएगा एक सहर की जनसंक्या पहले दो वर्सों में 2 प्रतिसत की दर से बढ़ती है पर तीसरे वर्स में 4 प्रतिसत की दर से गढ़ती है यदि सहर की वर्तमान जनसंक्या कितनी है सहर की देखो यह वैसा ही सवाल है अब वर्तमान जनसंग क्या है जो भी है देरे किये बासट अजार पान सो इसके बाद में पहले साल कितने की वर्दी हुई है दो प्रतिसद उसके बाद अगले साल चार प्रतिसद वर्दी नहीं हो रही है गट रही है चार प्रतिसद गड़ती है उसके बाद अगले साल गलत कर दिया क्या एक सहर की वर्तमान जनसंग क्या में देरे किया है कितनी देरे किया है बासट अजार पान सो पहले साल कितने परसेंट की वर्दी होती है फिर अगले साल भी 2% की उसके अगले साल 4% की कमी हो रही है ठीक है आप मुझे बताओ अगर मैं इसको 102 बटे 100 ऐसे करता 102 बटे 100 ऐसे करूँगा और यहां च्यान में बटे 100 करूँगा उसके बाद जनसंक्या निकालूँगा तो मुझे बहुत टाइम लग जाएगा हा या न यह प्रक्रिया आपको नजर आ रही है इसको हमें एक साथ सोल कर ले तो कैसा रहेगा और एक साथ सोल करने का तरीका अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताए एकस प्लस य प्लस एकस य बटे 100 इस तरीके से दो बार कर लेंगे हम लोग यह फार्मला कितनी बार लगा लेंग तो कितना आएगा 4.04 किस में आएगा प्रतिसत में अब अगली देखिए वर्दी दर यह तो वर्दी है इसके बाद में अगले साल कितने परसेंट की कमी हुई है 4 परसेंट की कमी हुई है तो कुल मिला के क्या होगा फिर से लगाएंगे 4.04 परसेंट की वर्दी और कमी 4 प आजाएगी value बताईएगा 4 से हम लोग 4 कम करेंगे तो 0.04 बच गया माइनस अब हम लोग इसको soul करके 100 का भाग देंगे तो कितना आजाएगा 4 चोग 16, 4 चोग 16 और 4 डिजिट के बाइद पॉइंट तो यह आजाएगा और आजे इसको हम लोग गठाएगे कुल मिला के तो गठाएगे तो कमी निकल के आ रही है कुल मिला के वर्दी के इस्तान पर क्या हो रही है कमी आ रही है कितनी आ रही है बताईएगा हम लोग soul करेंगे तो 16 और लगबक 0.12 16 प्रतिसत की क्या होई है कमी तो मैं सीधा ही निकालूंगा इसका 62,000 इंटू 0.01216 और अगर आप इसको संसित में लिखो तो संसित में लिख सकते हो 0.2 बते में 100 soul करो जल्ली से कितना आता है 2 0 से 2 0 गुना करो कितना आता है 52,000 बारदनच्च को गठा देंगे कितना आएगा 624 और 24 ये वेल्यू आजाएगा पिछोतर गठा देंगे अप्रोक्सिमेटली वेल्यू गठा देंगे तो मेरे पास वेल्यू क्या आजाएगी D option, किलियर हुआ क्या सभी का तो अब देखो अगर आप इस तरह से करते हैं थोड़ा आसान हो जाएगा कैसे करने से यहां करने से ऐसे करो तो कर लेना कोई दिक्कर ने केल्कुलेशन बड़ी होगी बस आपको गुना जादा करना पड़ेगा बढ़ जाओ आगे एक आदमी अपनी आई का सत्यासिय प्रतिसत खर्च करता है अपनी आई का अठारा प्रतिसत की वर्दी और उसमें खर्च से में सत्रा प्रतिसत की वर्दी की इसके बाद उसकी बचत में वर्दी क्या होगी मुझे बताओ आए कितनी मानि एक वेक्ति ने आई है सो खर्च कितना कर दिया 87 और बचट कितनी आई उसकी 13 इसके बाद देखिए उसने आई में कितने परसेंट की वर्दी की बताईएगा 18 परसेंट की वर्दी की है और खर्च में कितने की वर्दी की है 17 परसेंट की वर्दी की है इक काम करो डारेक्टली खर्च में आई में वर्दी 18 परसेंट की वर्दी है तो मतलब कितने की वर्दी हो गई 18 की वर्दी हो गई और 87 के 17 परसे सोका तो भाग दिया ही नहीं, सत्यासी इंटू सत्रा बटे सो तो सत्यासी के सत्रा परशन होगा, चोदा पॉइंट उन्यासी, यह हमारे पास वर्दी हो गई अगर आई में से मैं क्या गठा दूँगा, खर्च, तो निकल क्या जाईगी बच्चत तो कितनी आई बताईएगा, अगर बच्चत की बात करते हैं तो एक, दो, और साथ में से चार गए तीन, तीन पॉइंट एकिस यह हमारी बच्चत में वर्दी हो गई है, बच्चत नहीं आई, बच्चत में सीधी वर्दी आईए बच्चत नहीं आईए, यह ध्यान रखना, तो पूछा गया बच्चत में सुद्वर्दी का परसंटेज पूछा गया है बताओ, तीन पॉइंट एकिस उपर आएगा, बटे में तेरा आएगा, गुणा में सो आएगा तो सीधा वर्दी परसंट आजाएगा कितना आया तेरा दुना चप्वीस क्योंकि यहाँ पर जो बच्चत आए, उसी में से वर्दी, देखो, पहली बच्चत कितनी थे तेरा कुल मिला कि वर्दी कितनी हुए, तीन पॉइंट इकिस वर्दी के बाद की वेलिउ नहीं है, सीधी वर्दी है ठीक है, तो वर्दी है तीन पॉइंट इकिस की तेरा में, किसमें हुच से हुई वर्दी, तेरा में से बाग देंगे कितना आएगा 24.79 परतिसद कौनसा उप्शन हो जाएगा यह उप्शन हो जाएगा कौन सा option हो जाएगा यह option के लिए रहा है चलिए तो complete is book का solution आपको R की competition classes एप के ओपर मिल जाएगा play store पर जाके डाउनलोड कर सकते है complete is book का solution pyq site ssegd1 ठीक है बस यही वीडियो पसंद आए तो like कीजिए share कीजिए thank you so much तन्यवाद जाएगा जाएगा